हेलो दोस्तों, आप सभी को उमा की रसोई में स्वागत है। फ्रेंड, आज बनाएँगे हम मटर पनीर। चलो दोस्तों, बनाना शुरू करते हैं। बिल्कुल देसी तरीके से बनाएँगे। चार से पाँच मैंने प्याज लिए हैं जिनको काट लिया है और ये कोई आठ से नौ टमाटर लिए हैं, दो टुकड़े अदरक के लिए हैं और दो गिट्टे लहसुन के छील लिए हैं और ये लिए मैंने सात से आठ हरी मिर्च, इनको बारीक काट लेंगे। ये लिया मैंने आधा के जी पनीर। दोस्तों, सबसे पहले क्या करेंगे, पनीर को हम धो लेंगे। धोने के बाद इसको छोटे छोटे पीस में काट लेते हैं। दोस्तों, सभी पनीर को मैं बढ़िया से काट लेती हूँ। आपके ऊपर है कि आपको किस तरीके का पनीर का शेप देना है। मैं तो इसको बिल्कुल एक जैसा बारीक, ना ज़्यादा बड़ा ना ज़्यादा छोटा काट रही हूँ। मैं तो इसको मीडियम साइज़ के काट के बिल्कुल तैयार कर लेती हूँ। ये फ्रेंड मैंने क्या किया है, ये काट लिया है मैंने आधा किलो पनीर। चलो दोस्तों, इसको पनीर को फ्राई करेंगे। सबसे पहले रखेंगे कढ़ाई। कढ़ाई में डाल देंगे हम घी। घी के बाद डालेंगे सरसों का तेल। दोस्तों, क्या होता है, अक्सर हम जब भी कभी गाँव आते हैं तो इस तरीके से मटर पनीर बनाते हैं और बहुत स्वादिष्ट लगती है। जितना हम तेल लेते हैं उतना ही हम लेंगे घी। और इनको गर्म होने के बाद क्या करेंगे, पनीर के जो क्यूब्स काट के रखे उनको दो दो चार चार करते हुए इसमें फ्राई कर लेंगे। मतलब बढ़िया से इनको फ्राई कर लेते हैं पनीर को। दोस्तों, आप सभी को अगर मटर पनीर की रेसिपी मेरी आज की अच्छी लगे तो नीचे लाइक का बटन है, आप लोग लाइक कर सकते हो। अगर नहीं लगे तो दोस्तों डिसलाइक भी कर सकते हो, मगर कर ज़रूर दिया करो। उससे ये पता चल जाता है हमें कि आप सभी को हमारी रेसिपी कैसी लगी। पनीर हमारा फ्राई हो चुका है तो क्या करेंगे, इसको पानी में निकाल लेंगे। पानी में निकालने से ये होता है दोस्तों, हमारी पनीर सॉफ्ट बनी रहती है, हार्ड नहीं होती। अब एक बैच तो मैंने पनीर का फ्राई कर लिया है, मैं दूसरी बैच को भी इसी तरीके से फ्राई कर लूँगी। इसी तरीके से मैं लगभग सारी पनीर को फ्राई कर लूँगी। ये मैंने क्या किया दोस्तों, ये फ्राई करके के तैयार कर लिया है दोनों बैचों को। अब मैं इसको उसी बाउल में निकाल लेती हूँ। इस तरीके से मैं निकाल लेती हूँ। देखो, हमने पनीर को बिल्कुल नहीं जलाया है। इसको बढ़िया से लगातार चलाते हुए उलट पुलट करते हुए भूना है तो पनीर बहुत अच्छे से फ्राई हो चुकी है। चलो दोस्तों, अब इसमें लगाते हैं हम तड़का। सबसे पहले डालेंगे दो चम्मच जीरा। जीरा डालने के बाद क्या करेंगे, जीरा को चटकने देते हैं। जीरा हमारा चटक चुका है, तब क्या करेंगे, जो हमने प्याज का पेस्ट बना के रखा उसको डाल देंगे। डालने के बाद इसको मिक्स कर देते हैं।
इस तरीके से। मिक्स करने के बाद प्याज को बढ़िया से भूनेंगे। प्याज को भुनने में लगेंगे छः से सात मिनट दोस्तों। लगातार चलाते हुए हम प्याज को भूनेंगे। प्याज को भुन जाएगा तो इसका कलर ऑटोमेटिक चेंज हो जाएगा। देखो कुछ इस तरीके का प्याज हमारा भुन चुका है, तब हम इसमें मसाले जाएँगे। जैसे दो चम्मच जाएँगे धनिया पाउडर। धनिया पाउडर के बाद जाएगा दोस्तों हल्दी पाउडर। डेढ़ चम्मच के करीब डालूँगी मैं इसमें हल्दी पाउडर और दो चम्मच डालूँगी लाल मिर्ची पाउडर। स्वाद अनुसार नमक डालेंगे। नमक डालने के बाद क्या करना है, अब डालेंगे इसमें पनीर मसाला। ये मैंने डेढ़ चम्मच पनीर मसाला डाल दिया तो एक चम्मच डालेंगे हम गरम मसाला। इन मसालों को बढ़िया से भून लेते हैं। दोस्तों, मसालों को बढ़िया से लगातार चलाते हुए भूनें। अगर हमारे मसाले बहुत बढ़िया से भूनते हैं तो सब्ज़ी ऑटोमेटिक ही बहुत अच्छे से बनके तैयार होती है दोस्तों। अब क्या करेंगे, मसाले में थोड़े से जले ना तो इसमें डालेंगे हम आधा कप के करीब पानी। पानी को इस तरीके से लगातार चलाते हुए चलाएँगे। पानी बढ़िया से मिक्स हो चुका है तो मसाला भुन के भी एकदम रेडी हो चुका है। देखो मसाले का कितना प्यारा सा कलर आ चुका है। अब इसमें डालेंगे जो हमने टमाटर और हरी मिर्च और अदरक और लहसुन का प्यूरी बना के रखी थी उसको, वो डाल दिए तो इसको बढ़िया से मिक्स कर देते हैं। मिक्स करने के बाद इसको सात से आठ मिनट तक बढ़िया से इसको पकाएँगे मसालों को। मसाले जब तक पके ना आएँगे तब तक साइडों से ऑयल छोड़ना शुरू ना हो, तब तक हम मसालों को लगातार चलाते हुए भूनेंगे। अब इसको मैंने ढक के पकाए तो ये देखो मसाले कितने प्यारे पक चुके हैं दोस्तों। देखो ऑयल रिलीज होना शुरू हो गया है। अब क्या करेंगे, अब इसमें हम एक कटोरी डालेंगे पनीर को बहुत स्वादिष्ट बनाने के लिए डालेंगे एक कटोरी मठा, जिसको हम छाछ भी बोलते हैं और दही भी बोलते हैं। इसको मिक्स कर देते हैं ग्रेवी में।
ये अच्छे से मिक्स हो चुकी है दोस्तों तो फिर इसमें डालेंगे हम हरी मटर। दोस्तों, कम से कम मैं बीस लोगों का सब्ज़ी बना रही हूँ। आधा किलो पनीर में बीस लोगों के लिए बना के तैयार करूँगी। मटर को भी भून लेंगे ढक के। अब मटर भी बढ़िया से भून चुकी है। तो दोस्तों क्या करेंगे, एक लोटा पानी डालेंगे हम। हम ऐसी ग्रेवी रखेंगे, ना ज़्यादा गाढ़ी, ना ज़्यादा पतली। जो आप लोग इसको चावल के साथ खा सकते हो, रोटी के साथ खा सकते हो, आपको जो भी चीज़ के साथ खानी है उससे आप लोग खा सकते हो। बढ़िया से उबाल आना शुरू हो चुका है। देखो कुछ इस तरीके से। अब उबाल आने के बाद क्या करेंगे, जो पनीर हमने फ्राई करके रखी थी उसको इसमें डाल देते हैं। इस तरीके से डाल देते हैं दोस्तों। इस प्रोसेस से आप लोग अगर एक बार मटर पनीर बनाओगे तो बहुत स्वादिष्ट लगती है। दोस्तों जब भी कभी हम गांव जाते हैं तो इसी तरीके से मटर पनीर बना के खाते हैं, बहुत स्वादिष्ट लगती है। और इस मटर पनीर के साथ खाते हैं हम चूल्हे की रोटी। तो खाने में इतना टेस्ट होता है दोस्तों, आप लोग अगर इसको एक बार बना लोगे तो इसका टेस्ट भूल नहीं पाओगे। और इसको मिक्स कर देंगे पनीर डालने के बाद और इसको पकाएंगे पाँच से छः मिनट तक ढक के। अब पाँच से छः मिनट हो चुके हैं तो दोस्तों देखो पनीर हमारी बढ़िया से बन के हो गया रेडी। तो इसमें डाल देंगे हम फ्रेश एकदम धनिया पत्ता। देखो इस तरीके से सब्जी का कलर कितना प्यारा है दोस्तों, हमने कोई भी कलर नहीं डाला है, फिर भी हमारी सब्जी का कलर कितना प्यारा आया है। चलो दोस्तों, मिलती हूँ आप सभी को नेक्स्ट रेसिपी में। Bye bye.